दुनिया की सारी नारी शक्ति या स्त्री स्वरूप के पास ही है, ये बहुत कम लोग समझ पाते हैं और इसलिए नवरात्रि में देवी की उपासना की जाती है। देवी शक्ति का एक स्वरूप कहलाती है, इसलिए इस शक्ति को नवरात्रि भी कहा जाता है। तो आज से Chaitra Navratra शुरू हो गया है। माँ के नौ अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है और कहा जाता है कि लाल फूल, पान पत्ता, ये सब माँ को बहुत प्रिय है। तो मैं यहाँ पर पान के पत्ते के पेड़ भी लगाई हूँ। तो देखिए अभी छोटा ही है तो पांच पान के पत्ते तोड़ लेती हूँ। थोड़ा बहुत फूल निकल ही जाता है मेरे गमले से। और मॉर्निंग में बेटे को बोल रही थी तो लेकिन वो फूल ला करके दिया है, गेंदे के फूल, और उड़हल के फूल भी ला दिया है। तो उड़हल के बहुत सारे मेरे पास पांच तरह की वैरायटी है, लेकिन इस बार अभी फूल आने में लेट हो रहा है। और यहाँ पर देखिए धतूरा भी खिला हुआ है। तो मेरे पास ऐसा नहीं है हर वैरायटी के फूल है, लेकिन क्या होता है ना कि गमले में कभी होता है कभी नहीं होता है। तो चलिए ये जो है ना मैं तोड़ लेती हूँ और ये धतूरा का बीज जो है ना उसके चढ़ा के फिर इसका बीज मैं छींट देती हूँ। तो मैं बेटा को फल भी लाने के लिए बोली थी, लेकिन वो भूल गया, बच्चे हैं ना तो बिजी भी रहते हैं। तो चलिए यहाँ पर संतरा में देखिए फिर से फल लग गए हैं। यहाँ पे दो संतरा पक गया है और इसको मैं तोड़ लेती हूँ। और चलिए इसको धो करके और डलिया में रख करके और मैं पूजा घर में लेकर के चलती हूँ। छोटा सा ही पूजा है, लेकिन थोड़ा सा मैं आस्था के साथ पूजा करती हूँ। और ये गणेश जी मैं खुद से बनाई हुई हूँ, तो सबसे पहले सर्वप्रथम गणेश की पूजा से शुरू करती हूँ और उसके बाद माता पिता और सासू माँ की ज़रूर पूजा करती हूँ। भगवान से बढ़ कर के माता पिता होते हैं, तो सबसे पहले उनकी आराधना आप ज़रूर करें। ये मेरी सासू माँ है और मैं बहुत देवी की तरह पूजती हूँ। और यहाँ पर मैं डेली पूजा करती हूँ, तो उसके लिए ये निकाल करके मैं रखती हूँ। तो क्योंकि नवरात्र का पूजा था तो सारा बर्तन मैं भी धोई हूँ पूजा का, तो फिर से मैं इसमें नया चंदन निकाल देती हूँ। तो ये पीला चंदन है, पीला चंदन मैं विष्णु भगवान को लगाती हूँ। और उजला जो चंदन होता है जो मैं उज्जैन से लेकर के आई थी, तो भोले बाबा को लगाती हूँ। लाल चंदन भी है जो काठमांडू पशुपतिनाथ का है, और एक घसने वाला भी चंदन है। तो सब तरह का चंदन मैं रखती हूँ। और यहाँ पर भांग भी निकाल दूँगी, साथ में डेली जो मैं अक्षत चढ़ाती हूँ तो इस वाले में निकाल दूँगी। और बाकी बड़ा प्लेट है, गणेश जी बने हुए हैं, तो यहाँ पर मैं नौ दिन पूजा करूँगी। तो एक बार मैं निकाल लूँगी ना तो नौ दिन तक मेरा मतलब निकालने की झंझट नहीं रहेगा कि बार बार आप डब्बे से निकालें। और यहाँ पर अक्षत निकाल लेती हूँ, साथ में सुपारी है और लौंग है, इलायची है, जो माता जी को ज़रूर चढ़ाया जाता है। बहुत साधारण तरीके से मैं पूजा दिखा रही हूँ और आप Mata Rani को बहुत साधारण तरीके से भी पूजा करके प्रसन्न कर सकते हैं। और चलिए यहाँ पर ये लौंग हो गया, उसके बाद मैं इलायची निकाल देती हूँ और भोले बाबा को भांग मैं डेली चढ़ाती हूँ। और यहाँ पर देखिए सिंदूर निकाल देती हूँ और ये रौली है और मतलब रौली, सिंदूर, पीला सिंदूर आप सब निकाल करके एक प्लेट में रख लीजिए। और पीला सिंदूर ना नवरात्र में आप ज़रूर निकाल करके रखिए और माता जी को ज़रूर लगाइए। और आज है मंगल, तो बजरंग बली के को भी मैं सिंदूर लगाती हूँ। तो पटना के हनुमान मंदिर में जो वहाँ सिंदूर मिलते हैं ना, तो मैं अलग से हनुमान जी के लिए रखती हूँ। वो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, मैं दिखाऊँगी। तो यहाँ पर रोली है और ये सिंदूर है बाबा धाम का, तो यहाँ पर निकाल लेती हूँ और साथ में पीला सिंदूर भी निकाल लूँगी। और पूजा पाठ तो देखिए मेरे ससुराल में मेरे जेठ बहुत ज़्यादा करते थे और मतलब उनका पूजा पाठ ना मतलब इतना ज़्यादा वो करते थे ना कि उनका दरभंगा में उनको लोग पूजता था और मैं बहुत कुछ उनसे सीखी हूँ। जब वो पूजा करते थे ना तो मैं सारा कुछ मैं ही तैयारी करती थी और सिर्फ वो पूजा में बैठते थे। और मैं मैके का भी मैं पूजा घर दिखाई तो मेरी मम्मी चाहे दादी माँ, आज भैया भी करता है तो मेरे यहाँ भी शिव जी स्थापित है। तो ससुराल और मैके दोनों जगह मतलब बहुत ज़्यादा पूजा पाठ मैं देखी हूँ। तो और हम लोग तो फ्लैट में रहते हैं तो बहुत साधारण तरीके से मैं मतलब करती हूँ पूजा। तो यहाँ पर देखिए अबीर गुलाल भी निकाल ली हूँ, साथ में हनुमान जी के लिए अलग से रखती हूँ पीला सिंदूर। और यहाँ पर देखिए पीला सिंदूर भी माँ के लिए निकाल लेती हूँ। और मिस्टर वर्मा को पूजा पाठ में उतना मन नहीं लगता है, वो खाने पीने के शौकीन है। तो चलिए मन से भक्ति भी सबसे बड़ा चीज़ होता है। तो पति पत्नी में अगर पत्नी पूजा करेगी तो पति नहीं, पति पूजा करेगा तो पत्नी नहीं, तो ये हर घरों में होता है। और यहाँ पर देखिए और मैं दो दिया बना ली हूँ, जिसमें एक बजरंग बली को मंगल और शनिवार को अलग से मैं, मैं दिया दिखाती हूँ और जो डेली पूजा करती हूँ उसके लिए एक दिया और एक आरती के लिए दिया। नवरात्र में अलग से आरती के लिए दिया बनाती हूँ, क्योंकि जब माँ के सामने जोत जलाए तो फिर उस उठा करके आप आरती नहीं दिखाएं। ये सब थोड़ा थोड़ा चीज़ पे ध्यान देना ज़रूरी है। और यहाँ पर देखिए फूल माला भी ले आया था बेटा, तो सब मैं निकाल देती हूँ। तो एक मैं आज हनुमान जी के लिए भी माला मंगवाई हूँ, क्योंकि आज है मंगल और Mata Rani के लिए भी है। और यहाँ पर देखिए पान पत्ता है, तो माँ के को चढ़ाने के लिए जब हम पान पत्ता में सिंदूर से स्वास्तिक बनाएंगे और अगर भोले बाबा को चढ़ाती हैं तो आप चंदन से बनाएं, ओम लिखें। और यहाँ पर सिंदूर है, लाल सिंदूर है, तो सब में आप स्वास्तिक बना लें। और यहाँ पर देखिए सुपारी है, लौंग है और इलायची है। तो मेरे पास सब पूजा का सामान रहता ही है और जब पूजा पाठ होता है तो फिर मैं मंगवा लेती हूँ, और नहीं तो डेली जो भी मैं चढ़ाती हूँ ना, तो मेरे पास कोई भी ऐसा चीज़ नहीं होगा कि पूजा का सामान नहीं मिलेगा। मध कह लीजिए, गंगा जल कह लीजिए, सब कुछ मैं रखती हूँ। तो मेरा बहुत मन था कि थोड़ा सा बड़ा पूजा घर रहता तो और अच्छे से मैं पूजा करती, लेकिन कुछ ऐसा नहीं है। देखिए मतलब बहुत छोटा ही पूजा घर बनवाई हूँ, लेकिन सब भगवान जी मैं रखी हूँ और इसीलिए मैं थोड़ा पीतल का छोटा छोटा भगवान जी ले ली हूँ कि बहुत अच्छी तरह से मुझे अरेंज करने में परेशानी नहीं हूँ और अपने मन लायक मैं पूजा कर सकूँ। तो यहाँ पर एक आरती का भी दिया बना लेती हूँ और सब चीज़ अरेंज कर लूँगी ना तो पूजा करने में भी मुझे मतलब मन लगेगा। और यहाँ पर देखिए प्लेट सुबह में ही धो ली थी सब, तो सबको पोछ पोछ करके और मैं यहाँ पर फूल माला रखूँगी और लाल फूल अलग से रखूँगी। और यहाँ पर देखिए ये दिया भी बन गया है और दो दिया मैं इधर बना करके रखी हूँ। तो सबसे पहले शिव जी को गंगा जल से स्नान करा देती हूँ। ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय। आपको मंत्र नहीं आता है तो पांच बार भी ओम नमो शिवाय बोल दे तो भगवान इससे भी प्रसन्न होते हैं। और यहाँ पर मैं उज्जैन गई थी तो बाबा महाकाल का एक छोटा सा शिवलिंग लेकर के आई हूँ। और यहाँ पर देखिए विष्णु भगवान को मैं पीला चंदन लगाती हूँ, भोले बाबा को मैं उज्जैन से लेके आई थी वही चंदन लगाती हूँ। और यहाँ पर मैं फिर से बोल देती हूँ, मेरी बहन बनाई है देवी माँ, तो मैं बहुत आस्था से पूजा करती हूँ। मेरे मैके में सब घर में देखेंगे देवी माँ का इतना ही खूबसूरत मतलब फ़ोटो है। और यहाँ पर देखिए धतूरा सुबह ताज़ा मैं अपने मतलब छोटे से बालकनी से तोड़ी हूँ तो वो चढ़ा देती हूँ। साथ में नीलकंठ भी है तो नीलकंठ भी चढ़ाऊंगी। और यहाँ पर देखिए अच्छा चढ़ा दें। और डेली मैं चढ़ाती हूँ भांग भोले बाबा को। और दस साल हो गए मैं शिवलिंग की पूजा कर रही हूँ। अपने जेठ के साथ ही काशी विश्वनाथ गई थी, वहीं से मैं ले करके आई थी। और ये कनेल का फूल भी अपना ही गमला का है, गेंदा फूल कुछ अपना गमला का है, कुछ बेटा ले आया था सुबह में फूल, तो मैं चढ़ा देती हूँ। डेली थोड़ा बहुत फूल निकल ही जाता है, इतना मेहनत करती हूँ इसीलिए कि मेरा पूजा का फूल कम से कम निकल जाए। और यहाँ पर चलिए मैं सब भगवान जी को फूल अर्पण कर देती हूँ। और आज ही नीलकंठ भी है, पंचमुखी नीलकंठ। तो देखिए नीलकंठ के भी फूल बहुत हो रहा है और बजरंगबली जी को भी नीलकंठ जरूर चढ़ाए। बहुत सारे पूजा पाठ के भी वीडियो मेरे मतलब second channel life of Leena और मैं डाल दूंगी स्टोरी पे लिंक, तो देखिएगा। मैं डेली पूजा कैसे करती हूँ तो उसका भी वीडियो प्रॉपर है, जिसे बहुत लोगों ने देखा है और बहुत भर भर के प्यार दिया है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं दिखाई हूँ। तो यहाँ पर चलिए बजरंगबली जी को भी मैं माला पहना देती हूँ और लाल फूल बजरंगबली को ज़रूर चढ़ाती हूँ मंगल और शनिवार के दिन। और यहाँ पर उड़हुल फूल के माला है, तो ये तो थोड़ा सा पांच फूल का मैं बनाई हूँ, लेकिन यहाँ पर चलिए विंध्याचल माई को मैं पहना देती हूँ। और मुझे बहुत शक्ति मिलती है। बहुत सारे आप लोगों के ऐसे कमेंट्स भी आते हैं ना कि कभी-कभी आप काम से थकती नहीं है, तो मेरा जो एनर्जी है ना बस माँ के चरणों से मिलता है। और बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ ना तो माँ के सामने बैठ जाती हूँ, क्योंकि देखिए मैं अपनी सास को कभी देखी नहीं, तो मेरे जितने भी फैमिली है ना तो सब लोगों का ज्वाइंट फैमिली है। तो कहीं ना कहीं मेरा जो मतलब लाइफ है ना, बिल्कुल समझिए कि कोई भी चाहे फेस्टिवल हो चाहे कुछ भी हो, फ़ोन आता है, ऐसा नहीं है सब लोग मेरे भाई बहन बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन वो जो खालीपन होता है ना वो कोई नहीं भर पाता है। सब लोगों की ज्वाइंट फैमिली है, एक दूसरे को मतलब देते हैं लेते हैं, और मेरा जो जीवन है ना मैं बस अकेले मतलब अपने घर में काटती हूँ। तो कभी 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 ये चीज़ ना मुझे अंदर तक रुलाता है। और इसीलिए मेरी मम्मी थी ना तो मैं मम्मी से बहुत ज़्यादा मतलब लगाव था, क्योंकि मैं सासू माँ को कभी देखी नहीं, जो भी प्यार मिला माँ का मिला। तो चलिए इसी में ज़िंदगी है। तो यहाँ पर दिया भी जला ले रही हूँ और दुर्गा सप्तशती का पाठ तो नहीं करती हूँ, लेकिन कील कवच अर्गला ज़रूर पढ़ती हूँ। और बहुत ही साधारण तरीके से मैं आज पूजा दिखाई हूँ और साथ में बेटा भी नहा करके आ गया है और मैं बोल रही हूँ कि शंख बजाओ, शंख मैं नहीं बजा सकती हूँ और यहाँ पर वो शंख भी बजा रहा है। तो I hope कि बहुत साधारण तरीके से ये पूजा ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दे और मुझे अच्छा लगता है आप लोगों का इतना प्यार मिल रहा है। आप लोगों की जो मतलब रिक्वेस्ट आती है ना, मैं उसको पूरा करने की कोशिश करती हूँ। और बस जीवन में अच्छे कर्म ही सबसे बड़ा पूजा होता है, उसके बाद है पूजा। तो अब मैं अपनी माँ के बारे में मतलब बोलना चाहती हूँ कि मेरी माँ भी इसी तरह से मतलब बहुत शांत स्वभाव की, बहुत ही मतलब क्या बोलूँ, और आज जो भी मैं सीखी हूँ ना अपनी माँ से सीखी हूँ। और पूजा पाठ करके और एकदम सोए का सोए रह गई, तो यही सबसे बड़ा कर्म होता है। और जो मुक्ति का रास्ता होता है ना, तो यही होता है लास्ट में आप अपना कर्म करके और किस तरह से आपको मुक्ति मिलती है, तो यही सच्चा पूजा होता है। और मैं अब इसीलिए किसी के बात पे ध्यान नहीं देती हूँ, दिन रात मेहनत करती हूँ, अपने आप में जीती हूँ। परिवार जो मुझे भगवान ने दिया है बस उसकी सेवा में लगाए हूँ सारा जीवन अपना, और बस इसी में जो भी कर्तव्य मिला है, और जब भी मरूँ तो पूरा कर्तव्य करके ही मरूँ, और मैं भगवती से ही प्रार्थना करती हूँ। और पूजा होने के बाद यहाँ पर बेटे के लिए नाश्ता बना रही हूँ और उसको लंच भी पैक करके देना है। तो ऐसा नहीं सोचिएगा कि नवरात्र है तो पूड़ी चना बना रही हूँ, तो ये Chaitra Navratra मैं बहुत साधारण तरीके से करती हूँ, फास्टिंग नहीं रहता है, सिर्फ लहसुन प्याज नहीं बनाती हूँ, इसीलिए बच्चों को मैं नाश्ता दे रही हूँ। और फटाफट से उसको नाश्ता देने के बाद मैं लंच भी पैक कर दूँगी। और डेली मेरा मतलब थाली आएगा ही, लेकिन बिना लहसुन प्याज वाली थाली आएगी, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा। और यहाँ पर देखिए बेटा नाश्ता कर रहा है, साथ में एक खीरा भी काट दी हूँ। और गर्मी है, सलाद खूब खाएं। और यहाँ पे लंच भी पैक कर रही हूँ। I hope कि आज का ब्लॉग पसंद आया होगा और पूरा पूजा का विधि भी मैं शेयर की हूँ। और चलिए गर्मा गर्म पूड़ी चना और अचार सलाद मैं पैक कर देती हूँ। और एक और पूड़ी ज़बरदस्ती मैं दे रही हूँ, बस दो पूड़ी से ज़्यादा नहीं खाता है। तो चलिए मिलती।